नॉन ब्रांड और ब्रांड दोनों अवेलेबल है। गुड मॉर्निंग से लेके गुड नाइट तक का प्रोडक्ट हमारे पास अवेलेबल है। हर पंचायत के अंदर में हमारा खुद का EW courier point खुल रहा। 300-400 अभी सेंटर भी हमारा खुल चुका है कुरियर का, जहां पे हम ऑफलाइन सेल लगाना स्टार्ट कर चुके हैं। और हमारे साइड से उसको बेनिफिट ये है कि 30 to 50% हमेशा, तो 1000 एम्प्लॉय को मैं रोजगार दे रहा हूँ उसके होम टाउन में, जो जिस ब्लॉक का है उसी में ब्लॉक डेवलपमेंट मैनेजर के पोस्ट पे दे रहा हूँ।
पटना में एक नया स्टार्टअप होने जा रहा है। अगर आपको कॉस्मेटिक का सामान, इलेक्ट्रॉनिक, गारमेंट्स या कुछ भी लेना हो तो आपको जो है यहाँ पे देखिए कि जो बोर्ड लगा हुआ है कि न्यू शॉपिंग, हर रोज कुछ नया। जो उनके कर्ता धर्ता हैं एक तरह से, जो ऑर्गेनाइजर है, जिन्होंने स्टार्टअप किया है, वो हमारे साथ है। क्या नाम हुआ सर आपका?
रुपेश कुमार मेरा नाम हुआ।
रुपेश जी, पूरा इसका जो मामला है उसको बताइए, कहाँ पे ये खुलेगा, आम लोग इससे कैसे जुड़ पाएंगे?
देखिए, ये EW shopping जैसे अदर कंपनियां ECommerce की चल रही है, उसी तरीके से ये EW shopping है। पिछले 3 साल से हम लोग मार्केट में हैं और 3 साल में हमने अच्छी मार्केट के अंदर में ट्रायल किया और हम लोग अब बृहद पैमाने पे इसको करने की तैयारी कर चुके हैं। और यहाँ पे लोगों को जुड़ने से एक ही फ़ायदा है कि हमारे पास ऑल ब्रांड्स अवेलेबल हैं। जिसको आप जानते हैं ब्रांड है, जिसको आप नहीं जानते हैं वो नॉन ब्रांड हो गया, बट वो नॉन ब्रांड और ब्रांड दोनों अवेलेबल है। गुड मॉर्निंग से लेके गुड नाइट तक का प्रोडक्ट हमारे पास अवेलेबल है। अभी पर्टिकुलर जो है गांव के लोग ECommerce से वंचित हैं। ये आपको भी पता है कि ECommerce में गांव के अंदर में उसकी पहुंच नहीं होती है, वहाँ पे नहीं जा पाता है। बट हमारा जो सबसे पहला टारगेट है, क्योंकि शहर में हम हैं ऑलरेडी, पहला जो टारगेट है वो गांव का है, गांव का।
गाँव।
तो हर पंचायत के अंदर में हमारा खुद का EW courier point खुल रहा, जहाँ पे हम ऑफलाइन के द्वारा लोगों को ट्रस्ट दिलाते हैं और ब्रांड को रिप्रेजेंट करते हैं, पहला। दूसरा चीज़ है कि उसके बाद वहाँ पे लोगों को जो भी प्रोडक्ट चाहिए मार्केट से 30 to 50% हमेशा हमारा ऑफ चल रहा, और अभी जो हम चला रहे हैं वो 50% कैशबैक चला रहे हैं। यानी लोगों को इससे प्रोडक्ट खरीदने में कहीं कोई परेशानी नहीं हो, इसको भी ध्यान में रखते हैं। क्योंकि गांव में हमारे एम्प्लॉई जाते हैं, एम्प्लॉई लोगों के अंदर के बीच में सारी चीज़ों को रखते हैं कि आप यहाँ से प्रोडक्ट परचेज करें, यहाँ पे इस तरीके से काम करें ताकि आपको प्रोडक्ट मिले। तो हमारा जो टारगेट है वो इंटायर अभी जो पर्टिकुलर ये जोनल ऑफिस है, इस जोनल ऑफिस से 7 स्टेट को कवर किया जाएगा। बट बिहार के अंदर में ये जोनल ऑफिस से बिहार को पर्टिकुलर इससे बहुत ज़्यादा बेनिफिट है, क्योंकि बिहार में 8400 पंचायत है और सारे को हम टैकल करने जा रहे हैं। लगभग 300-400 अभी सेंटर भी हमारा खुल चुका है कुरियर का, जहां पे हम ऑफलाइन सेल लगाना स्टार्ट कर चुके हैं। तो ऑफलाइन सेल से क्या होता है कि लोगों को एक ट्रस्ट जगता है कि हम जो मार्केट में देखने जाते हैं जो नहीं ले पाते हैं वो सही है या गलत है, तो लोगों को ये ट्रस्ट यहाँ पे सबसे पहले आता है। और मार्केट उसको जाने की आवश्यकता नहीं है, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट हो या ग्रोसरीज हो या शूज हो या एवरीथिंग, जितनी भी गुड मॉर्निंग से लेके गुड नाइट तक का प्रोडक्ट है।
उन चीज़ों को ये हमारे साइड से परचेज करते हैं। और हमारे साइड से उसको बेनिफिट ये है कि 30 to 50% हमेशा, बिल्कुल।
discount हमेशा।
और अदर साइड के कंपैरिजन में हम चलते हैं कि अदर साइड पे जो प्रोडक्ट उसको मिल रहा है, अदर साइड को वो हमारे कंपेयर करेंगे तो उससे हमेशा हम उसको 1 से 2 रुपया जरूर उससे चीप देंगे। बाद बाकी हमारी पॉलिसीज है, हम 30 to 50% of देते हैं।
ठीक है, एक सवाल हमारा ये है सर कि ऑलरेडी जो है मार्केट में ECommerce के बहुत सारी वेबसाइट, फ्लिपकार्ट है, अमेजन है, आपने कहा कि हम पंचायत तक पहुंचेंगे, तो ये विकल्प जो है क्यों आपके पास जनता आपके पास आए, अमेजन फ्लिपकार्ट को छोड़ के आपके पास?
हाँ बिल्कुल। आप देखिए अभी क्या है कि मार्केट के अंदर में बहुत सारी कंपनियां चल रही है, आप देख ही रहे हैं कि बहुत सारी बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन कंपनियां ECommerce में चल रही है, बट उनका एक दायरा सीमित होकर रह गया है। आप भी इस चीज़ों को जानते होंगे कि बस शहरी एरिया को टारगेट करता, गांव के अंदर वो जाना नहीं चाहता, क्योंकि गांव के अंदर जाने में परेशानी होती है और बखूबी है, क्योंकि मैं देख रहा हूँ।
वो शहरी एरिया को टारगेट करके छोड़ देते नहीं करते।
बट उस परेशानी को देखते हुए भी हमने गांव में अपनी स्टार्ट किया है। तो लोग हमारे पास इसलिए आएंगे क्योंकि जो शहर में चल जा करके उसको MRP पे प्रोडक्ट मिलता है। आप गांव के लोग हों या आप देखते हैं शहर के भी लोग MRP पे प्रोडक्ट खरीदते हैं, बहुत ज़्यादा क्लोज हैं तो आपको थोड़ा बहुत डिस्काउंट मिल गया। बट यदि गांव में यदि जा कर के उसको कोई भी प्रोडक्ट उसके मन के मुताबिक, उसका ब्रांड, हमारा कोई ब्रांड नहीं, उसके ब्रांड को हम उसको डिस्काउंट देते हैं और जो चाहिए वही चीज़ हम उसको देते हैं, तो लोग हमारे साथ लाजमी है कि आएगा।
ठीक है, हमारा दूसरा सवाल ये है सर कि आपके पास पहुंचने के लिए, आपके वेबसाइट के पास पहुंचने के लिए क्या डायल करना पड़ेगा या क्या गूगल पे सर्च करना पड़ेगा?
गूगल प्ले स्टोर पे जाएगा, ewshopping.com हमारा ऐप है, उसको डाउनलोड करेगा और www.ewshopping.com के नाम से हमारा वेबसाइट है जो हमारा गूगल पे अवेलेबल है। उसके ऊपर से आप प्रोडक्ट को डायरेक्ट भी परचेज कर सकते हैं। और गांव के अंदर में लोगों को ज़्यादा सर्च करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि गांव के अंदर में मैंने क्या किया है कि हर जगह पे अपनी कुरियर पॉइंट को स्टैंड किया है।
अच्छा,
तो वहाँ पे सबसे बड़ी चीज़ है कि हम होर्डिंग भी लगा रहे हैं, बैनर भी लोगों के बीच लगवा रहे हैं, ई रिक्शा के द्वारा प्रचार प्रसार करवा रहे हैं और हमारे जो एम्प्लॉई हैं उसके द्वारा ऐप को इंस्टॉल करवा रहे हैं।
ठीक है, आपने कहा कि हम जो है गांव में एक तरह का अपना सेंटर खोले ई कुरियर का, उसका क्या नियम है? क्योंकि वो एक रोजगार का विकल्प दिख रहा है, ये एक रोजगार का विकल्प है और बिहार में रोजगार की बहुत कमी भी है, तो इसको उसका क्या नियम है आप हमको ये बताएं।
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ बिहार में, हाँ देखिए अभी जैसे हम सब जगह पे एक रोजगार, ऐसे तो देख लीजिए कि अभी हमने 538 वैकेंसीज डाला है जो ब्लॉक डेवलपमेंट मैनेजर के पोस्ट पे है, 38 एरिया मैनेजर का वैकेंसी डाला है और 4 जोनल हेड के रूप में मैंने north east south west Bihar को बांटा है, क्योंकि पॉपुलेशन के दृष्टि से देखेंगे तो बिहार अपना यूपी के बाद बिहार का नंबर आता है।
अच्छा,
तो अभी तो 1000 से ज़्यादा लोगों को पहले तो हम उसके गांव के अंदर रोजगार दे रहे हैं। उसके बाद जो 8400 पंचायत है तो वहाँ पे एक जिसको भी हम कुरियर पॉइंट अभी हम फ्रेंचाइजी डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, एक नॉमिनल सा फॉर्मेलिटी जो होता है उसको हम फुलफिल कराते हैं। उसके बाद उसको एक रोजगार मिलता है कि महीने का वो आराम से लाख रुपया यहाँ से कमा सकता है, क्योंकि उसको पैकेट पे 20, 30, 40 रुपये मिलते हैं और मैं डायरेक्ट ही वहाँ पे अपने ट्रांसपोर्ट से पहुँचा के देता हूँ। तो समझिए कि 8400 पंचायत में 8400 व्यक्ति को तो रोजगार मिल गया, 538 ब्लॉक में 538 ब्लॉक में आपको इसका रोजगार मिल गया, जितनी पिन कोड है उस पर रोजगार मिल गया। साथ में बेरोजगारी के आज दृष्टि से यदि देखेंगे तो 1000 एम्प्लॉय को मैं रोजगार दे रहा हूँ उसके होम टाउन में, जो जिस ब्लॉक का है उसी में ब्लॉक डेवलपमेंट मैनेजर के पोस्ट पे दे रहा हूँ। उसके बाद क्या है कि हमारी अभी वेयर हाउस यहाँ पे स्टैंड हो रही है, तो वेयर हाउस में मिनिमम 3-4 हज़ार लोग यहाँ पे एम्प्लॉय तो काम करेंगे।
यहाँ काम करें,
उसके बाद जो सेकेंड फेज हमारा जो अभी स्टार्ट हो चुका है, हर डिस्ट्रिक्ट में वेयर हाउस खुल रहा, तो उसमें भी 3-4 हज़ार हर वेयर हाउस में खुलेंगे, तो मोटा मोटी समझेंगे तो अप्रॉक्स 20 से 30 हज़ार लोग यहाँ से रोजगार पाएंगे।
यानी अगर कहा जाए कि स्मार्ट शहर के बाद अब स्मार्ट गांव बनने जा रहा है तो ये गलत नहीं होगा,
बिल्कुल ये सही है, स्मार्ट गांव बनने जा रहा है और लोगों की बेरोजगारी भी दूर होगी।
सही है ना? दूर भी होगी और जो चीज़ें चाहिए वो गांव में ही मिल जाएगी।
बिल्कुल बिल्कुल गांव में मिलेगी उसको।
ठीक है, क्या आपने क्या नाम बताया सर और आपकी कंपनी का क्या नाम है?
मेरा नाम रुपेश कुमार है, EW shopping.
EWS Shopping. तो EWS shopping अब जो है गांव वाला जो लोग होते हैं थोड़ा टेंशन में रहते हैं कि भाई फ्लिपकार्ट से सामान मंगाएंगे तो यहाँ आएगा कि नहीं आएगा, लेकिन अब पंचायत का मतलब हो गया कि सुदूर एरिया यानी गंगा पार भी सामान जो है अब ऑनलाइन जाएगा। और ये करने वाली जो कंपनी है, आप पीछे इसका बोर्ड देख सकते हैं, आप भी इससे जुड़ सकते हैं। बहुत जल्द जो है लॉन्च हो गया या आज लॉन्च हो रहा है
नहीं, 3 साल हम लोगों ने कंप्लीट बिहार में नहीं पूरे इंडिया में 3 साल मैंने कंप्लीट पूरा किया है।
पटना बिहार में, और आज से बिहार में लॉन्च हो रहा है।
नहीं, बिहार में इसके पहले से चल रही है, बट आज हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस इसलिए किया है क्योंकि 3 साल हमारा कंप्लीट पूरा हो चुका है और जो ट्रायल फेज था वो हमारा कंप्लीट हो गया है।
हाँ ठीक ठीक है, तो आप भी जल्दी जल्दी जुड़ जाइए। Janta Junction देख रहे हैं तो वीडियो को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, YouTube को, Facebook पेज को लाइक फॉलो करना नहीं भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।